durg में तीन आरोपियों द्वारा चाय नाश्ते की दुकान पर पहुंचकर गले में चाकू टिकाकर गाली गलौज किया और दुकानदार के साथ मारपीट करते हुए चौवालीस हजार रुपए की लूट की घटना को अंजाम दिया और फरार हो गए। इस मामले में मोहन नगर थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। durg के मोहन नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत सड़क किनारे चाय नाश्ता का ठेला लगाने वाले प्रार्थी के साथ आरोपियों ने गाली गलौज करते हुए मारपीट की और लूटपाट की घटना को अंजाम दे डाला। आरोपियों ने चाकू टिकाकर प्रार्थी के मोबाइल से अपने खाते में करीब चालीस हजार रुपए ट्रांसफर करवाए। साथ ही दुकान के गल्ले में रखे सारे रुपए भी निकाल लिए। प्रार्थी के मोबाइल को भी आरोपियों ने अपने साथ लेकर फरार हो गए, जिसे प्रार्थी की शिकायत के आधार पर मोहन नगर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत कार्रवाई जारी कर दी है और अपराध दर्ज किया है। मामले में durg पुलिस ने बताया है कि प्रार्थी देवेंद्र प्रसाद देवांगन राजीव नगर वार्ड दो का निवासी है और durg में सड़क किनारे चाय नाश्ते का ठेला लगाता है। आरोपी सैफ ईरानी, सुल्तान उर्फ सोनू व उसका साथी कोरेक्स ईरानी उसके पास पहुंचे और धारदार चाकू को प्रार्थी के गले पर टिकाकर दुकान चलाना है तो पैसा देना पड़ेगा कहा और धमकी दिया। इसके बाद आरोपियों ने प्रार्थी के साथ जान से मारने की धमकी देकर मारपीट की और गले से नकदी रकम लेकर लगभग चालीस हजार रुपए निकालकर आरोपियों ने मोबाइल को छीन लिया और यूपीआई पिन लेकर अन्य के खाते में कुल चालीस हजार ट्रांसफर करवा लिए और फरार हो गए। मामले में जांच पड़ताल में पुलिस जुट गई है, आरोपियों का पतासाजी कर रही है।